कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं CGPSC e-pathshala छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन Online Class में। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के जिला दर्शन और टॉपिक के अंतर्गत हम देख रहे थे रायपुर संभाग को, और रायपुर संभाग के अंतर्गत अब तक हमने रायपुर जिला, महासमुंद जिला और गरियाबंद जिले का मैप बनाकर के डिटेलिंग कर लिया है। आज के इस क्लास में हम रायपुर संभाग का एक और जिला गरियाबंद जिले का मैप बनाकर के डिटेलिंग करेंगे। इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, यहाँ पे गरियाबंद जिले का आउटलाइन बना हुआ है। सबसे पहले हम देखेंगे कि गरियाबंद जिले से होकर कौन सा प्रमुख सड़क गुजरता है। गरियाबंद जिले के सभी प्रमुख स्थानों के नाम को देखेंगे, फिर एक एक करके हर एक स्थान से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम चर्चा करेंगे। देखिए, गरियाबंद जिला, गरियाबंद जिले का गठन कब हुआ? गरियाबंद जिला वर्ष 2012 में रायपुर जिले से पृथक होकर के, रायपुर जिले से पृथक होकर के गरियाबंद जिला अस्तित्व में आया। इसका मैप ड्रॉ करके देख लेते हैं। देखिए, ये है आपका रायपुर संभाग। रायपुर संभाग के अंतर्गत ये सभी के सभी है आपके जिले। रायपुर जिला, बलौदाबाजार जिला, महासमुंद जिला, गरियाबंद जिला और इधर है आपका धमतरी जिला। ठीक, सबसे पहले 1861 में, 1861 में रायपुर जिले का गठन हुआ। उसके बाद मैंने बताया था आपको कि ऐसे दो क्रॉस लाइन बना लेना है आपको, ये ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में रायपुर जिले से पृथक होकर के धमतरी और धमतरी के ऑपोजिट में है महासमुंद, ये दोनों के दोनों जिले अस्तित्व में आए। ठीक है, जबकि 2012 में गरियाबंद और गरियाबंद के ऑपोजिट में है बलौदाबाजार, ये दोनों के दोनों जिले अस्तित्व में आए। बलौदाबाजार, महासमुंद, गरियाबंद, धमतरी, ये सभी के सभी जिले रायपुर जिले से पृथक होकर के ही अस्तित्व में आए हैं। ठीक है, सबसे पहले 1861 में रायपुर जिले का गठन हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे में धमतरी और महासमुंद जिले दोनों के दोनों रायपुर जिले से पृथक होकर के अस्तित्व में आए। 2012 में रायपुर जिले से पृथक होकर के गरियाबंद और बलौदाबाजार जिला अस्तित्व में आया। ठीक, अब देखिए, इस गरियाबंद जिले से होकर के एक सड़क आ रहा है जिसका नाम है national highway number 130 C, national highway number 130 C. जब हमने रायपुर संभाग शुरू किया था तो सबसे पहले हमने रायपुर संभाग और उसके जिलों से होकर के गुजरने वाले सभी प्रमुख सड़कों को एक साथ कवर कर लिया था। ठीक है, याद है कि नहीं? रायपुर संभाग हमने शुरू किया था, उसी समय हमने जो है रायपुर और उसके सीमावर्ती जिलों से होकर के गुजरने वाले जितनी प्रमुख सड़कें हैं उसे एक साथ एक ही मैप में हमने ड्रॉ कर लिया है। और आपको याद आ रहा है कि नहीं कि ऊपर तरफ सिमगा से आ रहा है एक सड़क, बलौदाबाजार के सिमगा से एक सड़क नीचे आता है रायपुर के लिए, रायपुर से आता है अभनपुर, अभनपुर से नेशनल हाईवे नंबर 30 चले जाता है नीचे धमतरी के लिए, और उसी अभनपुर से एक सड़क साइड में कटता है आपके गरियाबंद के लिए। ठीक है, अभनपुर टू गोबरा नवापारा, गोबरा नवापारा से इंटर करेगा गरियाबंद, गरियाबंद को क्रॉस करके ये सड़क चले जाएगा आपके उड़ीसा के लिए। ठीक है, तो नेशनल हाईवे नंबर 130 सी, देखिए अगर रिलेट नहीं कर पा रहे हैं तो खतरा है। आपके बलौदा बाजार में है सिमगा, सिमगा से नेशनल हाईवे नंबर 30 उतरता है आपके रायपुर में। रायपुर से फिर ये सड़क आपके रायपुर में ही एक जगह है जिसका नाम है अभनपुर, अभनपुर से फिर ये सड़क चले जाएगा आपके धमतरी के लिए, नेशनल हाईवे नंबर 30। इस अभनपुर से ये सड़क साइड में कटता है और सीधा इंटर करता है आपके गरियाबंद में, नेशनल हाईवे नंबर 130 सी। अगर याद नहीं आ रहा होगा तो पन्ने को पलट करके देख करके रायपुर संभाग जिस दिन हमने शुरू किया था उस दिन के जाकर के लेक्चर को देखिएगा, ठीक है। इस नेशनल हाईवे नंबर 130 सी में जब ये नेशनल हाईवे नंबर 130 सी इंटर करेगा गरियाबंद में, तो गरियाबंद में मौजूद है सबसे पहले राजिम, राजिम के बाद गरियाबंद, गरियाबंद के बाद बिंद्रा नवागढ़, बिंद्रा नवागढ़ के बाद मैनपुर, मैनपुर के बाद गोहरा पदर, गोहरा पदर के बाद देवभोग, फिर यह सड़क चले जाएगा आपके उड़ीसा के लिए, ठीक है। नेशनल हाईवे नंबर 130 सी में राजिम, राजिम के बाद गरियाबंद, गरियाबंद के बाद बिंद्रा नवागढ़, बिंद्रा नवागढ़ के बाद मैनपुर, मैनपुर के बाद गोहरा पदर, गोहरा पदर के बाद देवभोग, फिर सड़क कहां जा रहा है? उड़ीसा के लिए। इस राजिम से एक कच्चा सड़क कट रहा है जिसका कोई नाम नहीं है, ठीक है। इस राजिम से एक सड़क बना हुआ है, इस सड़क का कोई नाम नहीं है। इस सड़क पर मौजूद है आपका बेलतुकड़ी, बेलतुकड़ी के बाद फिंगेश्वर, फिंगेश्वर के बाद जतमई, जतमई के बाद छुरा, ठीक है। इस गरियाबंद जिले के साइड में मौजूद है आपका धमतरी। क्या मौजूद है? धमतरी जिला। इस धमतरी, इस धमतरी जिले में मौजूद है सिहावा की पहाड़ी, हम देख चुके हैं लास्ट क्लास में। सिहावा की पहाड़ी जिससे उद्गम होता है महानदी का, ठीक है। इस सिहावा की पहाड़ी से उद्गम होता है महानदी का। महानदी जो कि सबसे पहले इंटर करेगी कांकेर में, कांकेर के बाद आएगी धमतरी, धमतरी के बाद ये सड़क, ये जो आपकी महानदी है ये इंटर कर रही है कहां पर? आपके गरियाबंद में, ठीक है। महानदी जो है सिहावा की पहाड़ी से उद्गम होने के पश्चात धमतरी जिले में प्रवाहित होते हुए ये इंटर कर रही है गरियाबंद में, और इस गरियाबंद में इसी महानदी के तट पर बसा हुआ है आपका राजिम, ठीक है। महानदी के तट पर बसा हुआ है राजिम। देखिए यहां से एक पहाड़ी है, इस पहाड़ी से उद्गम होता है एक नदी का जिसका नाम है पैरी नदी। पैरी नदी भी जाकर के विसर्जित होती है महानदी में। और इधर उड़ीसा की ओर से, इधर उड़ीसा की ओर से एक नदी प्रवाहित होते हुए आ रही है जिसका नाम है सोंडुर नदी। सोंडुर नदी जो कि गरियाबंद जिले में प्रवाहित होगी, थोड़ा सा इंटर करेगी धमतरी में, फिर वापस आ जाएगी गरियाबंद में, और ये भी जाकर के विसर्जित हो जाती है कहां पर? महानदी में। जो वर्ड बता रहा हूं उस वर्ड पर फोकस कीजिएगा, आगे और इसे हम क्लासिफाई करेंगे कौन सी नदी किसकी सहायक नदी है, ठीक है। राजिम जो कि त्रिवेणी तीन नदियों के संगम पर बसा हुआ है, महानदी, पैरी नदी, सोंढुर नदी, तीन नदियों के संगम पर बसा हुआ है। सबसे पहले सिहावा की पहाड़ी से उद्गम होता है महानदी का जिसके तट पर है राजिम, और इसी राजिम नामक स्थान पर इधर एक पहाड़ी है जिससे उद्गम होता है पैरी नदी का। पैरी नदी आकर के विसर्जित होगी महानदी में। उधर उड़ीसा की ओर से एक नदी आ रही है सोंडूर नदी, जो कि गरियाबंद जिले को क्रॉस करके इधर इंटर करेगी आपके धमतरी में, फिर पुनः गरियाबंद में जाकर के आपके राजिम में महानदी में जाकर के विसर्जित हो जाएगी। त्रिवेणी संगम पर बसा हुआ है आपका राजिम, ठीक है। आगे और क्लासिफाइड करूंगा, थोड़ा ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना, ठीक।
अब देखिए, अब एक एक करके डिटेलिंग करते हैं, ध्यान समझते हुए चलना। सबसे पहले national highway number 130 C, national highway number 130 C से जैसे ही इंटर करेंगे हम गरियाबंद में, तो सबसे पहले पड़ता है आपका राजिम। राजिम से जुड़ा हुआ जितना फैक्ट बता रहा हूं उसको नोट डाउन करते हुए चलना। राजिम जो कि तीन नदियों के संगम पर, त्रिवेणी संगम पर बसा हुआ शहर है। त्रिवेणी संगम, त्रिवेणी संगम, तीन नदियों का संगम, तीन नदियों का संगम यानी कि महानदी प्लस पैरी नदी प्लस सोंढुर नदी, सोंढुर नदी, इन तीन नदियों के संगम पर बसा हुआ शहर है आपका राजिम। त्रिवेणी संगम है, इस कारण से इस राजिम को कहा जाता है छत्तीसगढ़ का प्रयाग, छत्तीसगढ़ का प्रयाग। देखिए प्रयाग जो जगह है, इस प्रयाग नामक जगह पर, प्रयाग जो है, प्रयाग में गंगा, यमुना और आपकी गुप्त सरस्वती, जो आपके उत्तर प्रदेश में जो प्रयाग है, प्रयाग में गंगा, यमुना और गुप्त सरस्वती या फिर आपके अदृश्य सरस्वती, इसका त्रिवेणी संगम है। ठीक है, देखिए वर्तमान में जो है आपकी सरस्वती नदी प्रवाहित नहीं होती, लेकिन ऐसा माना जाता है कि प्रयाग नामक स्थान पर गंगा यमुना का तो संगम होता है, लेकिन जमीन के भीतर से एक नदी आकर के और मिलती है जिसका नाम है अदृश्य सरस्वती। सरस्वती नदी जो कि जमीन के अंदर से आती है, दिखाई नहीं देती, इसलिए इसे गुप्त सरस्वती या अदृश्य सरस्वती कहते हैं। वैसा ही त्रिवेणी संगम हमारे छत्तीसगढ़ में मौजूद है आपके राजिम में, जहां पर महानदी, पैरी नदी और सोंढूर नदी का त्रिवेणी संगम है, इसलिए इसे छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहा जाता है। ठीक है, इसलिए इस स्थान को क्या कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का प्रयाग। इस राजिम में मौजूद है राजीव लोचन मंदिर, राजीव लोचन मंदिर जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है। वैष्णव धर्म, भगवान विष्णु को समर्पित मंदिर है। ठीक है, वैष्णव धर्म से संबंधित है। इस मंदिर का निर्माण, इस राजीव लोचन मंदिर का निर्माण सातवीं शताब्दी में, ठीक है, सातवीं शताब्दी में नल वंश के शासक, नल वंश के शासक रहते हैं जिनका नाम रहता है बिलासतुंग, बिलासतुंग, नल वंशीय शासक बिलासतुंग के द्वारा इस मंदिर का निर्माण करवाया गया। इस राजीव लोचन मंदिर में एक विशेष प्रकार का प्रसाद वितरित होता है जिसका नाम है पीड़िया प्रसाद। पीड़िया प्रसाद इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ है। प्रदेश के किस मंदिर में पीड़िया प्रसाद का वितरण किया जाता है? राजीव लोचन मंदिर में। ठीक है, अपने आप, अपने आप में काफी विशिष्ट प्रकार का प्रसाद है आपके राजीव लोचन मंदिर में वितरित होने वाला पीड़िया प्रसाद।
ठीक, ये जो आपका त्रिवेणी संगम है जहां पर राजीव लोचन मंदिर है, यहीं पर प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा के दिन, माघ पूर्णिमा से लेकर के प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा से लेकर के महाशिवरात्रि तक, महाशिवरात्रि, महाशिवरात्रि तक यहां पर मेला भरता है, जिसे माघी पुन्नी मेला कहा जाता है। माघी पुन्नी मेला, इसे क्या कहा जाता है? माघी पुन्नी मेला कहा जाता है। हर साल इसी राजिम के त्रिवेणी संगम पर माघी माघी पुन्नी मेले का आयोजन होता है। मैंने आपको शुरू से बता करके रखा है कि आपको हिंदी कैलेंडर के हिसाब से महीनों के नाम याद होने चाहिए। चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुवार, कार्तिक, अगहन, पौष, माघ, फागुन। माघ के महीने में प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा के दिन, ठीक है, एक होता है आपका पूर्णिमा और एक होता है अमावस्या। जब हम छत्तीसगढ़ की लोक कला एवं संस्कृति पढ़ेंगे तब वहां पे आपको डिटेल में बताऊंगा। पंद्रह दिन जो होता है वो रहता है आपका शुक्ल पक्ष, पंद्रह दिन रहता है कृष्ण पक्ष। एक होता है पूर्णिमा, एक होता है अमावस्या, ठीक है। ये सब हम छत्तीसगढ़ की लोक कला एवं संस्कृति में पढ़ेंगे, वहां पर फिर से आपको बताऊंगा माघी पुन्नी मेले के बारे में। अभी बस यहां पे सुन के रखिए, इस त्रिवेणी संगम पर प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा से लेकर के महाशिवरात्रि तक यहां पर भरता है माघी पुन्नी मेला, ठीक है। माघ महीने के कारण इसका नाम है माघी पूर्णिमा से शुरू होता है, इसलिए पुन्नी, माघी पुन्नी मेला कहा जाता है इसे, ठीक। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसी राजिम में, इसी राजिम में हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा लक्ष्मण झूला है, लक्ष्मण झूला, ठीक है। इसी इसी त्रिवेणी संगम के ऊपर बना हुआ है आपका लक्ष्मण झूला। लक्ष्मण झूला यानी कि सस्पेंशन ब्रिज, नदी के ऊपर एक झूलता हुआ पुल बनाया गया है जिसे लक्ष्मण झूला कहा जाता है, ठीक है। ये जो लक्ष्मण झूला है, ये लक्ष्मण झूला यहां पर ध्यान देना, इस राजिम में जो है एक आपका राजीव लोचन मंदिर, राजीव लोचन मंदिर जो कि वैष्णव धर्म को समर्पित है, भगवान विष्णु को, और दूसरा है आपका कुलेश्वर महादेव मंदिर, कुलेश्वर महादेव मंदिर, महादेव यानी कि भगवान शिव, जो कि शैव धर्म से संबंधित है। और तीसरा है आपका लोमस ऋषि का आश्रम, लोमस ऋषि का आश्रम। ये तीनों स्थान को कनेक्ट करते हुए ये लक्ष्मण झूला बनाया गया है। यानी कि जो लक्ष्मण झूला है, ये लक्ष्मण झूला राजीव लोचन मंदिर, कुलेश्वर महादेव मंदिर और लोमस ऋषि के आश्रम तीनों को आपस में कनेक्ट करता है। हमारे प्रदेश का सबसे लंबा लक्ष्मण झूला है आपके राजिम में बना हुआ।
ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। प्रदेश सरकार के द्वारा राम वनगमन पथ के लिए प्रथम चरण में नौ स्थानों का चयन किया गया है। राम वनगमन पथ के नौ स्थानों में से एक स्थान राम वनगमन पथ के प्रथम चरण में जो नौ स्थानों का चयन किया गया है, उन नौ स्थानों में से एक स्थान है आपका क्या? राजिम। ठीक है, अब तक हम कौन कौन से स्थान देख चुके हैं? सबसे पहले बस्तर में है आपका रामपाल, सुकमा में है रामाराम, ठीक है, रायपुर में हमने देखा है चंदखुरी, अभी हम देख रहे हैं गरियाबंद में कौन सा? राजिम। टोटल चार स्थान हो गए हैं नौ में से, आगे और कनेक्ट करेंगे हम। टोटल नौ स्थान है प्रथम चरण में जिनका विकास किया जा रहा है प्रदेश सरकार के द्वारा। ठीक है, तो राजिम से रिलेटेड इतने सारे फैक्ट आपको याद होने चाहिए। राजिम जो कि त्रिवेणी संगम के ऊपर बसा हुआ शहर है, महानदी, पैरी नदी और सोंढूर नदी, इन तीन नदियों का संगम है। इन तीन नदियों के संगम के कारण इसे छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहा जाता है। इसी राजिम में मौजूद है राजीव लोचन का मंदिर जो कि भगवान विष्णु वैष्णव धर्म से संबंधित है। सातवीं शताब्दी में जो है नलवंशीय शासक, आगे हम देखेंगे इतिहास से पढ़ेंगे, छत्तीसगढ़ का राजवंश रहता नलवंश, नलवंशीय शासक बिलासतुंग के द्वारा इस मंदिर का निर्माण करवाया गया। पीड़िया प्रसाद वितरित किया जाता है इस राजीव लोचन मंदिर में। माघ पूर्णिमा के दिन यहाँ पे मेले का आयोजन होता है। माघ पूर्णिमा से लेकर के महाशिवरात्रि तक यह मेला भरता है, या इसे माघी पुन्नी मेला कहा जाता है। यहां पर बना हुआ है प्रदेश का सबसे बड़ा, सबसे लंबा लक्ष्मण झूला, नदी के ऊपर तैरता हुआ एक झूला, एक सस्पेंशन ब्रिज है जो कि राजीव लोचन मंदिर, कुलेश्वर महादेव मंदिर और लोमस ऋषि का आश्रम। नदी के एक किनारे राजीव लोचन मंदिर है, नदी के दूसरे किनारे जो है कुलेश्वर महादेव मंदिर है। दोनों के बीच उन्हें कनेक्ट करते हुए एक झूला लगाया गया है जिसका, जिसे लक्ष्मण झूला कहा जाता है। नदी के ऊपर तैरता हुआ एक झूला है, एक सस्पेंशन ब्रिज है। ठीक है, तो राजीव लोचन मंदिर से रिलेटेड इतने सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। अब राजिम से आगे बढ़ेंगे तो यहां पर मौजूद है आपका गरियाबंद। गरियाबंद जो कि जिला मुख्यालय है। ठीक है, गरियाबंद जो कि जिला मुख्यालय है, इसी गरियाबंद में मौजूद है आपका भूतेश्वर नाथ, भूतेश्वर नाथ धाम, भूतेश्वर नाथ धाम। जंगलों के बीचों बीच खुले आसमान में यहां पर प्राकृतिक रूप से बना हुआ एक विशालकाय शिवलिंग है। ठीक है, एक बहुत बड़ा चट्टान है जिन्हें शिवलिंग, एक शिवलिंग का प्रतिरूप माना जा रहा है। ऐसा कहा जाता है कि हर साल इस शिवलिंग का आकार बढ़ता है। जब कभी भी जब कभी भी आपका शिवरात्रि का समय आएगा या सावन का महीना आता है, हर हमेशा आपको न्यूज़पेपर के आर्टिकल में एक जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा चट्टान जिसके ऊपर शिवलिंग की आकृति, यानी कि शिवलिंग का जैसे भगवान शिव के माथे के ऊपर से तीन रेखाएं बनी रहती है ना, वैसे ही उस बड़े से चट्टान के ऊपर वैसा बनाया गया है।
उन्हें शिवलिंग का प्रतिरूप माना जाता है। भूतेश्वर नाथ धाम इसी गरियाबंद में है, ठीक है, भूतेश्वर नाथ धाम गरियाबंद। गरियाबंद जो कि जिला मुख्यालय है, सारे प्रशासनिक कार्य इसी गरियाबंद में होंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो यहां पर है आपका बिंद्रा नवागढ़। बिंद्रा नवागढ़ में निवास करती है एक जनजाति जिसका नाम है कमार जनजाति। क्या नाम है? कमार जनजाति। केंद्र सरकार द्वारा विशेष रूप से पिछड़ी हुई पांच जनजातियों में से एक, ठीक है। केंद्र सरकार हमारे प्रदेश में जो है केंद्र सरकार की विशेष रूप से पिछड़ी हुई पांच जनजातियां है। कौन कौन सी है? एक है आपका अबुझमाड़िया, ठीक है, अबुझ माड़िया हम देख चुके हैं नारायणपुर जिले में निवास करती है अबुझमाड़िया जनजाति। दूसरी है आपकी कमार जनजाति, ठीक है, जिसका संकेंद्रण गरियाबंद जिले के बिंद्रा नवागढ़ में है। तीसरा है आपका बिरहोर जनजाति, बिरहोर जनजाति। चौथी है आपकी बैगा जनजाति, बैगा। और पांचवी है आपकी पहाड़ी कोरवा जनजाति, पहाड़ी कोरवा। केंद्र सरकार की विशेष रूप से पिछड़ी हुई पांच जनजातियों में से एक है आपका कर्मा, कमार जनजाति। कमार जनजाति का मुख्य रूप से संकेंद्रण कहां पर है? गरियाबंद जिले के बिंद्रा नवागढ़ में आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। बिंद्रा नवागढ़ में किस जनजाति का मुख्य रूप से संकेंद्रण है? कमार जनजाति का यहां पर मुख्य रूप से संकेंद्रण है, ठीक। उससे आगे बढ़ेंगे तो यहां पर है आपका मैनपुर। मैनपुर जहां पर मिलता है आपका हीरा, डायमंड। मैनपुर में क्या मिलता है? मैनपुर में मिलता है हीरा, डायमंड, ठीक है, यहां पर मिलता है आपका हीरा। इसी मैनपुर में मौजूद है एक जलप्रपात जिसका नाम है कुलाप जलप्रपात। कुलाप जलप्रपात इंपॉर्टेंट है, याद रखना। एग्जाम का प्रश्न बन सकता है कि कुलाप जलप्रपात किस जिले में है? गरियाबंद जिले के मैनपुर में है आपका कुलाप जलप्रपात। मैनपुर से आगे बढ़ेंगे तो यहां पर है आपका गोहरा पदर। गोहरा पदर जहां पर मिलता है गार्नेट, एक प्रकार का खनिज है गार्नेट। आगे खनिज वाले टॉपिक में और हम इस पर डिटेल में देखेंगे, ठीक है। इसी गोहरा पदर में मिलता है आपका गार्नेट। आगे बढ़ेंगे तो देवभोग, देवभोग में मिलता है आपका अलेक्जेंड्राइट। क्या मिलता है? अलेक्जेंड्राइट, अलेक्जेंड्राइट। देखिए अलेक्जेंड्राइट मैनपुर में मिलता है आपका हीरा, जबकि देवभोग में मिलता है अलेक्जेंड्राइट। कुछ पुस्तकों में लिखा हुआ मिलेगा कि देवभोग में हीरा मिलता है, जी नहीं, देवभोग में मिलता है आपका अलेक्जेंड्राइट। ये अलेक्जेंड्राइट जो है ये हीरे के समान दिखने वाला हीरे का एक अपर रूप है, ठीक है, हीरे का एक अपर रूप है। इसे, इस अलेक्जेंड्राइट को गरीबों का हीरा कहा जाता है। गरीबों का हीरा, दिखने में हीरा यानी कि डायमंड के समान है, लेकिन उससे कम कीमत का रहता है। इसका उपयोग भी आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। देवभोग में मिलता है आपका अलेक्जेंड्राइट, मैनपुर में मिलता है आपका हीरा।
ठीक, राजिम से जो एक सड़क कट रहा है, इस सड़क पर सबसे पहले मौजूद है बेलतुकड़ी। बेलतुकड़ी जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है गरियाबंद जिले की, ठीक है। सभी बड़े के बड़े उद्योग जो है इसी बेलतुकड़ी में स्थापित होंगे। इंडस्ट्रियल एरिया का कॉन्सेप्ट क्या है? घनी आबादी वाले स्थान से काफी दूर एक क्षेत्र चिन्हांकित करके सभी बड़े उद्योग उस क्षेत्र विशेष में स्थापित करना, यह कहलाता है आपका औद्योगिक क्षेत्र। तो गरियाबंद जिले का औद्योगिक क्षेत्र है आपका बेलतुकड़ी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है फिंगेश्वर। फिंगेश्वर जो कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में से एक गढ़ था आपका फिंगेश्वर। इसी फिंगेश्वर में मौजूद है आपका फणेश्वर महादेव मंदिर, फणेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है। इसी फिंगेश्वर में मौजूद है आपका फणेश्वर महादेव मंदिर। ये जो ये जो फिंगेश्वर है, जो फणेश्वर महादेव मंदिर है, ये पंचकोशी की यात्रा से संबंधित है। पंचकोशी यात्रा, पंचकोशी यात्रा। देखिए, जब कभी भी आपके प्रतिवर्ष सावन का महीना आता है तो सावन के महीने में शिव भक्त कावड़ लेकर के जितने भी आपके भगवान शिव के प्रमुख धाम है उसकी यात्रा करते हैं। उन यात्राओं में से एक यात्रा है आपके पंचकोशी की यात्रा, ठीक है। पंचकोशी की यात्रा, पंचकोशी नाम से ही स्पष्ट है, पांच। देखिए, इस पंचकोशी यात्रा के अंतर्गत पांच स्थानों में जाया जाता है, पांच स्थानों की यात्रा की जाती है, ठीक है। सबसे पहले है आपका फणेश्वर नाथ या फणेश्वर धाम, फणेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है। एक है आपका फणेश्वर महादेव मंदिर, दूसरा है आपका कोपेश्वर महादेव मंदिर, कोपेश्वर महादेव मंदिर, तीसरा है आपका चंपेश्वर महादेव मंदिर, चंपेश्वर महादेव मंदिर, चौथा है आपका बमहनेश्वर महादेव मंदिर, बमहनेश्वर, बमहनेश्वर महादेव मंदिर, और एक आपका फणेश्वर हो गया, कोपेश्वर हो गया, चंपेश्वर हो गया, बमहनेश्वर हो गया, और एक हो गया आपका पटेश्वर महादेव मंदिर, पटेश्वर महादेव मंदिर, जिसमें से जो फणेश्वर और कोपेश्वर है ये आपके गरियाबंद जिले में है, गरियाबंद जिले में ही है, ठीक है। जबकि आपका जो ये चंपेश्वर महादेव मंदिर है ये है आपका चंपारण रायपुर में, चंपारण रायपुर में। बमहनेश्वर और पटेश्वर, बमहनेश्वर बमहनी गांव महासमुंद और पटेश्वर पटेवा महासमुंद, ये दोनों के दोनों जो है आपके महासमुंद में है, ठीक है, महासमुंद में है। और इन पांचों के सेंटर में मौजूद है आपके राजिम का, ठीक है, इन पांचों के सेंटर में मौजूद है आपके राजिम का कुलेश्वर महादेव मंदिर, कुलेश्वर महादेव मंदिर। इस कुलेश्वर महादेव मंदिर से इस यात्रा की शुरुआत होती है। फणेश्वर, कोपेश्वर, चंपेश्वर, भवनेश्वर, पटेश्वर से होते हुए वापस इस कुलेश्वर महादेव मंदिर में जाकर के एंड होता है। ठीक है, तो ये है आपका फिंगेश्वर में मौजूद पटेश्वर धाम, जो कि पंचकोशी यात्रा से संबंधित है, छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में से एक गढ़ है। उसके आगे जाएंगे तो यहां पर मौजूद है आपका जतमई। जतमई, जहां पर जतमई माता का मंदिर है, जतमई माता का मंदिर, माता का मंदिर। ये जो जतमई माता का मंदिर है ये जतमई जलप्रपात के बीचों बीच बना हुआ है। एक जलप्रपात है जतमई जलप्रपात, स्थान के नाम पे ही माता के मंदिर का नाम है और जलप्रपात का नाम भी है। ठीक है, काफी मनोरम दृश्य दिखता है यहां पर। जो है बरसात के महीने में अगर आप जाएंगे तो मंदिर के बीचों बीच से झरना प्रवाहित होता है। ठीक है, काफी मनोरम दृश्य दिखता है इस मंदिर का अगर बरसात के महीने में जाया जाए तो। बाकी टाइम तो यहां पे सूखा रहता है, लेकिन बरसात के समय यहां पे झरने के बीचों बीच ये मंदिर है जो काफी आकर्षण का केंद्र बनता है। ठीक है, इसी जतमई के पास में एक और जलप्रपात है जिसका नाम है घटारानी जलप्रपात। घटारानी जलप्रपात, यहां पर भी एक मंदिर है, घटारानी माता का मंदिर, घटारानी जलप्रपात। ठीक है, घटारानी जलप्रपात, दो जलप्रपात है इस जतमई में। एक तो जतमई माता का मंदिर है और दूसरा घटारानी माता का मंदिर है। जतमई माता के मंदिर के पास आपका जतमई जलप्रपात है, घटारानी माता मंदिर के पास घटारानी जलप्रपात है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। उसके आगे बढ़ेंगे तो यहां पर है छुरा, छुरा जिसका आपको केवल नाम याद रखना है। ठीक, अब देखिए यहां पर मौजूद है एक अभ्यारण्य जिसका नाम है उदंती अभ्यारण्य। क्या है? उदंती, उदंती अभ्यारण्य, उदंती अभ्यारण्य सेंचुरी। ठीक है, इस उदंती अभ्यारण्य में वन भैंसे का संरक्षण किया जाता है। वन भैंसा हमारे प्रदेश का राजकीय पशु है, वन भैंसा, वन भैंसे का संरक्षण किया जाता है। ठीक है, उदंती अभ्यारण्य में। साथ ही साथ वन भैंसे का संरक्षण किया जाता है। ये उदंती अभ्यारण्य है। इधर है धमतरी, सिहावा की पहाड़ी के ऊपर यहां पर मौजूद है सीता नदी अभ्यारण्य, सीता नदी अभ्यारण्य, अभ्यारण्य। जब हम पढ़ रहे थे आपका धमतरी, तब भी मैंने आपको बताया था कि इस उदंती और सीता नदी को लेकर के एक टाइगर रिजर्व बनाया गया है जिसका नाम क्या है? उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व। ठीक है, उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व हमारे प्रदेश के चार टाइगर रिजर्व में से एक। एक हम पढ़ चुके हैं इंद्रावती जो कि मौजूद है बीजापुर में, और दूसरा है आपका उदंती सीता नदी। दोनों को संयुक्त रूप से एक टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है जो कि आपके गरियाबंद और धमतरी की सीमा पर मौजूद है, उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व।
उदंती अभ्यारण्य मौजूद है आपके गरियाबंद में, ठीक है, जबकि सीता नदी मौजूद है कहां पर? आपके धमतरी में, और दोनों को मिलाकर के संयुक्त रूप से एक टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। उदंती अभ्यारण्य गरियाबंद में, जहां पर वन भैंसे का संरक्षण किया जाता है, हमारे प्रदेश का राजकीय पशु वन भैंसा, ठीक है। इसी उदंती अभ्यारण्य में मूषक हिरण, ठीक है, माउस डियर, मूषक हिरण, छोटे आकार का चूहे के जैसा दिखने वाला हिरण यहां पर देखा गया है उदंती अभ्यारण्य में, ठीक है। Mouse deer, mouse deer English में कहते हैं, हिंदी में मूषक हिरण, मूषक हिरण यहां पर देखा गया है, छोटे आकार का, ठीक। अब देखिए, अब ध्यान से समझना जो बता रहा हूं, थोड़ा यहां पर आंख कान खोल करके चीजों को समझना। यहां पर मौजूद है एक पहाड़ी जिसका नाम है भातरीगढ़ की पहाड़ी, भातरीगढ़ की पहाड़ी, क्योंकि एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता है और यहां पर जो है कंफ्यूजन काफी होता है, ठीक है। भातरीगढ़ की पहाड़ी जो कि मैनपुर पठार का हिस्सा है, मैनपुर पठार, ठीक है, इस क्षेत्र में जो है आपके मैनपुर पठार फैला हुआ है, मैनपुर पठार का एक हिस्सा है भातरीगढ़ की पहाड़ी। इस भातरीगढ़ की पहाड़ी से उद्गम होता है एक नदी का जिसका नाम है पैरी नदी। पैरी नदी भातरीगढ़ की पहाड़ी से उद्गम होने के पश्चात प्रवाहित होते हुए आगे बढ़ती है और जाकर के विसर्जित होती है कहां पर? आपके सीधा राजिम में महानदी में जाकर के विसर्जित होती है। महानदी की एक सहायक नदी है। प्रश्न पूछा जाएगा पैरी नदी का उद्गम कहां से होता है? भातरीगढ़ की पहाड़ी से। अगर भातरीगढ़ की पहाड़ी ऑप्शन में नहीं है तो क्या लेंगे? मैनपुर का पठार। मैनपुर के पठार का ही हिस्सा है आपका भातरीगढ़ की पहाड़ी, ठीक है। अब ऐसा नहीं है, अब देखिए मैं आपको भातरीगढ़ की पहाड़ी पढ़ा दूंगा और एग्जाम में क्वेश्चन आया जैसे भातरीगढ़ की पहाड़ी ऑप्शन में ही नहीं है, तो आंसर क्या होगा? मैनपुर का पठार, क्योंकि मैनपुर के पठार का विस्तार है जिसमें भातरीगढ़ की पहाड़ी है और उस भातरीगढ़ की पहाड़ी से उद्गम होता है आपकी पैरी नदी का, जो कि महानदी की सहायक नदी है। यहां पर ध्यान देना, पैरी नदी का ये जो उद्गम हो रहा है, पैरी नदी प्रवाहित होते हुए डायरेक्ट जाकर के विसर्जित हो रही है किसमें? महानदी में, ठीक है, डायरेक्ट महानदी में जाकर विसर्जित हो रही है। अब दूसरा चीज ध्यान देना, इधर तरफ मौजूद है आपका उड़ीसा, इधर उड़ीसा राज्य मौजूद है। उड़ीसा की ओर से कोरापुट नौरंगपुर के तरफ से आती है एक नदी जिसका नाम है सोंढुर नदी। क्या नाम है? सोंढुर नदी। सोंढुर नदी जिसका उद्गम उड़ीसा के नौरंगपुर के तरफ है, उड़ीसा के कोरापुट के नौरंगपुर के तरफ से प्रवाहित होते हुए आती है, गरियाबंद जिले में प्रवेश करेगी, गरियाबंद जिले में प्रवाहित होते हुए आगे बढ़ेगी, फिर ये थोड़ा सा इंटर करती है इधर आपके धमतरी में, धमतरी के बाद पुनः ये इंटर करेगी गरियाबंद में। और यहां पे ध्यान देना, गरियाबंद में प्रवाहित होते हुए ये जाकर के कहां पर विसर्जित हो रही है? ये जाकर के विसर्जित हो रही है पैरी नदी में। मैं देखिए इधर से पैरी नदी प्रवाहित हो रहा है और पैरी नदी में जाकर के विसर्जित हो रहा है ये सोंढुर नदी।
ठीक है, तो सोंढूर किसकी सहायक नदी है? सोंढूर जो है ये पैरी की सहायक नदी है, पैरी की सहायक है ये, पैरी की सहायक। अब देखिए, जब मैं आपको राजिम बता रहा था तब मैंने राजिम में बताया कि यहां पे त्रिवेणी संगम है, महानदी, पैरी और सोंढूर नदी का। लेकिन एक्चुअल में वास्तविक रूप से ये जो सोंढूर नदी है ये महानदी की सहायक ना होकर किसकी सहायक नदी है? ये पैरी की सहायक नदी है। ये जो राजिम है जहां पे हम त्रिवेणी संगम की बात कर रहे हैं, उससे कुछ ही दूरी पहले ये सोंढूर जाकर के पैरी में विसर्जित हो जाता है और पैरी फाइनली जाकर के कहां विसर्जित होता है? महानदी में। देखो एग्जाम में क्वेश्चन किसी भी प्रकार से आ सकता है, ठीक है। पहले के एग्जाम में क्वेश्चन बना है कि त्रिवेणी संगम राजिम में किन तीन नदियों का संगम है? महानदी का है, पैरी का है, सोंढूर का है, ठीक है। और है एक्चुअली में है, लेकिन वास्तविकता की अगर हम बात करें तो ये जो सोंढूर नदी है ये कुछ ही दूरी पहले, थोड़ा सा दूर पहले ही पैरी में जाकर के विसर्जित होता है और फिर पैरी आगे जाके महानदी में विसर्जित होती है, ठीक है। तो त्रिवेणी संगम तो है, लेकिन वास्तविक तौर पर यह सोंढूर किसकी सहायक है? पैरी की सहायक है, ठीक है। सोंढूर नदी का उद्गम हमारे छत्तीसगढ़ में नहीं है। सोंढूर नदी कहां से, इसका उद्गम कहां पर है? उड़ीसा में। उड़ीसा से उद्गम होता है, आपके कोरापुट नवरंगपुर की तरफ से प्रवाहित होते हुए आएगी, इधर धमतरी में इंटर करेगी और धमतरी से इंटर करने के बाद पैरी में जाकर विसर्जित होती है और पैरी फाइनली जाकर के महानदी में विसर्जित होती है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि सोंढूर निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन दिया गया महानदी, शिवनाथ नदी, हसदेव नदी, मनियारी नदी। तो आप आंसर क्या लेंगे? महानदी। और वही क्वेश्चन आया कि सोंढूर नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? महानदी, शिवनाथ नदी, हसदेव नदी, पैरी नदी। तब आप आंसर लेंगे पैरी नदी को। क्वेश्चन क्या आ रहा है और ऑप्शन क्या आ रहा है उसके हिसाब से आपको आंसर सेलेक्ट करना है, ठीक। इधर नवरंगपुर के तरफ से आपका सोंढूर नदी आ रही है प्रवाहित होते हुए, जब ये इंटर करती है आपके धमतरी में, तो धमतरी में इस नदी के ऊपर निर्मित है आपका सोंढूर जलाशय, सोंढूर जलाशय डैम, सोंढूर जलाशय। सोंढूर जलाशय कहां है? धमतरी में है। धमतरी में बना हुआ है आपका सोंढूर जलाशय। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। देखिए ये नदी जो है इसका सर्वाधिक जो प्रवाह प्रवाहन क्षेत्र जो है ये कहां पर है? गरियाबंद में है। लेकिन थोड़ा सा जब ये इंटर करता है धमतरी में, तो धमतरी में इसमें बना हुआ है आपका सोंढूर जलाशय, ठीक है। कई लोगों को कंफ्यूजन क्या होता है कि यहां देखो, यहां देखने में ऐसा लग रहा है कि सोंढूर नदी प्रवाहित हो रही है गरियाबंद में, तो सोंढूर जलाशय कहां होगा? गरियाबंद में। लेकिन थोड़ा सा ये इंटर करता है धमतरी में, और धमतरी में इस सोंढुर नदी के ऊपर बना हुआ सोंढुर जलाशय एसीएफ 2021 का पूछा गया प्रश्न था कि सीता नदी अभ्यारण्य में निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय स्थित है। देखिए यह है उदंती अभ्यारण्य, इसके यहां पर सिहावा की पहाड़ी के ऊपर यहां पर कौन सा अभ्यारण्य मौजूद था? यहां पर मौजूद था आपका सीता नदी अभ्यारण्य। और इस सीता नदी अभ्यारण्य के वन्य क्षेत्र में ही आपका यह जलाशय मौजूद है। एसीएफ 2021 का क्वेश्चन, समझ रहे क्वेश्चन किस हिसाब से घुमाता है। कहीं पर भी ये सोर्स में नहीं मिलेगा कि सीता नदी अभ्यारण्य में सोंढूर जलाशय है, लेकिन ये क्वेश्चन आया था कि सीता नदी अभ्यारण्य वन्य क्षेत्र में कौन सा एक जलाशय स्थित है, सोंढूर जलाशय बना हुआ है। ठीक है, ज्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, 2022 में एसीएफ 2021 का एग्जाम हुआ था, उसका ये क्वेश्चन बना था। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। भातरीगढ़ की पहाड़ी, मैनपुर के पठार में स्थित भातरीगढ़ की पहाड़ी से उद्गम होता है पैरी नदी का। इस पैरी नदी के ऊपर बना हुआ है एक जलाशय जिसका नाम है सीकासार जलाशय। सीकासार जलाशय जो कि एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, हाइड्रो पावर प्लांट है। यहां पर हाइड्रो पावर प्लांट यानी कि जल की शक्ति का उपयोग करके विद्युत का उत्पादन करना। ऊंचाई से जो है पानी को टरबाइन के ब्लेडों के ऊपर छोड़ा जाता है, जिससे टरबाइन की ब्लेड घूमती है और उससे इलेक्ट्रिसिटी यानी कि विद्युत उत्पादन होता है। ठीक है, यहां पर सात मेगावाट का, सात मेगावाट के बिजली का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, लगभग साढ़े तीन, साढ़े तीन मेगावाट की यहां पे दो इकाइयां, दो प्लांट मौजूद है, जो कुल मिलाकर के सात मेगावाट विद्युत का उत्पादन करती है। ठीक है, सात मेगावाट विद्युत का उत्पादन करती है सीकासार जलाशय। ये जो सीकासार जलाशय है, इस सीकासार जलाशय में मिलती है एक विशेष प्रकार की मछली। ठीक है, इस सीकासार जलाशय में एक विशेष प्रकार की मछली मिलती है जिसका नाम है महासीरपाई। महाशीरपाई। ठीक है, मछली का नाम क्या है? मछली का नाम है आपका महा, महाशीरपाई, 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 जिसे टाइगर फिश कहा जाता है, टाइगर फिश। ठीक है, इस मछली को कहा जाता है टाइगर फिश। महाशीरपाई जिसे क्या कहा जाता है? Tiger fish, tiger of river कहा जाता है, टाइगर फिश कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस मछली के जो दांत है वो काफी नुकीले हैं, अपने से छोटे आकार की मछलियों को यह खा जाती है। इसीलिए सीकासार जलाशय में मछली पालन करना काफी मुश्किल है, क्योंकि यहां पर पाई जाती है आपकी महाशीरपाई जिसे टाइगर फिश कहा जाता है, टाइगर ऑफ रिवर। ये जो महाशीरपाई है ये मध्य प्रदेश राज्य की राजकीय मछली है। ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य की राजकीय मछली है यह। जैसे कि हमारे प्रदेश का राजकीय पशु है वन भैंसा, राजकीय पक्षी है पहाड़ी मैना, वैसे ही मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से लगा हुआ है। ठीक है, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश राज्य का राजकीय मछली है आपका महासिरपाई। 2011 में मध्य प्रदेश ने इसे राजकीय मछली का दर्जा दिया था।
वैसे तो हमारे प्रदेश में इस मछली का पालन किया जाता है कबीरधाम जिले में, लेकिन सीकासार जलाशय में यह मछली पाई जाती है, जिस कारण से इस, इस सीकासार जलाशय में मछली पालन काफी मुश्किल है, अन्य मछलियों का पालन करना काफी मुश्किल है। ठीक है, तो यह है आपका सीकासार जलाशय। ठीक, इसी पैरी नदी के तट पर यहां पर मौजूद है एक स्थान जिसका नाम है पांडुका। पांडुका, पांडुका के अंतर्गत एक गांव आता है जिसका नाम है कुटेना ग्राम। जो बता रहा हूं उसको ध्यान से समझना, ठीक है। देखिए, एक स्थान है जिसका नाम है पांडुका। इस पांडुका के अंतर्गत एक गांव आता है जिसका नाम है कुटेना ग्राम। कुटेना ग्राम। इस पांडुका कुटेना के अंतर्गत एक आश्रम है जिसका नाम है सिरकट्टी आश्रम। सिरकट्टी आश्रम। आज तक किसी भी एग्जाम में यह क्वेश्चन नहीं पूछा गया, लेकिन आने वाले समय में कभी ना कभी यह क्वेश्चन बनेगा कि सिरकट्टी आश्रम किस जिले में है। सिरकट्टी आश्रम जो है ये गरियाबंद जिले में है। ये जो पांडुका है, ये पांडुका कुटेना ग्राम ये किस नदी के तट पर स्थित है? ये आपके पैरी नदी के तट पर स्थित है। पैरी नदी के तट पर स्थित है। पांडुका कुटेना ग्राम में मौजूद है सिरकट्टी आश्रम। नाम से ही स्पष्ट है। यहां पे जो आपका ये जो पांडु, पांडुका कुटेना के अंतर्गत ये जो आपका आश्रम वाला क्षेत्र है, यहां पर खुदाई में बहुत से ऐसे प्रतिमाएं प्राप्त हुई है जिसके सिर ही नहीं है। प्रतिमा के शरीर का पूरा आकार है, यहां गले से नीचे का धड़ पूरे मौजूद है, लेकिन यहां पे मिली हुई प्रतिमाओं में किसी के भी सिर नहीं है। क्योंकि किसी भी प्रतिमाओं में सिर नहीं है, एक प्रतिमा की बात नहीं हो रहा है, यहां पे बहुत से ऐसी प्रतिमाएं हैं जिसके सिर ही नहीं है, जबकि यहां पे सिर के नीचे के पूरा का पूरा शरीर मौजूद है। तो बहुत सी ऐसी प्रतिमाएं प्राप्त हुई है, इसलिए इस आश्रम का ही नाम रख दिया गया है आपका सिरकट्टी आश्रम। ठीक है, अगर इमेज दिखाऊं तो ये देखिए, यहां आपका इसके ऊपर सिर ही मौजूद नहीं है, यहां इसके ऊपर सिर नहीं है, सिरकट्टी आश्रम। तो सिरकट्टी आश्रम किस जिले में है पूछा जाए तो सिरकट्टी आश्रम मौजूद है पैरी नदी के तट पर, पांडुका के अंतर्गत आने वाले कुटेना ग्राम में। और इस सिरकट्टी आश्रम के पीछे पैरी नदी के ही तट पर, ठीक है, ये पैरी नदी के तट पर है, सिरकट्टी आश्रम के जस्ट पीछे पैरी नदी के तट पर स्थित है एक बंदरगाह के साक्ष्य। बंदरगाह, बंदरगाह के यहां पे साक्ष्य मौजूद है, प्राचीन समय का बंदरगाह। ठीक है, बंदरगाह जिसे क्या कहा जाता है, बंदरगाह को कहा जाता है गोदीबाड़ा। गोदी बाड़ा, यहां पर बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। आज से 2500 साल पुराने बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। हमारे प्रदेश के इतिहासकारों के द्वारा यह दावा किया जा रहा है कि यह देश का सबसे पुराना, देश का सबसे पुराना रॉक कट, रॉक कट बंदरगाह है, बंदरगाह है। सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट, प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह है। ठीक है, सिरकट्टी आश्रम के पीछे हमारे प्रदेश में बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। इस पैरी नदी के तट पर बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं जो कि आज से 2500 साल पुराना है। हमारे प्रदेश के इतिहासकारों के द्वारा यह दावा किया जा रहा है कि यह देश का, केवल प्रदेश छत्तीसगढ़ की बात नहीं हो रही, पूरे देश का सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह है। प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह, जैसे कि ये इमेज में आप देख रहे हैं, ये इधर तरफ आपकी प्रवाहित हो रही है पैरी नदी, और यहां पर आप देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये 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 किस, ये किसी ने खोद करके नहीं बनाया है, ये प्राकृतिक रूप से बना हुआ है, दो चट्टानों के बीच में कटा हुआ है। यहां पर जो है आपके नाव खड़े होते थे, ठीक है, यहां पर नाव खड़े हुआ करते थे। ये हमारे प्रदेश का सबसे, हमारे देश का सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह है। देखिए, एक तो होता है आर्टिफिशियल मानव निर्मित, जिसमें क्या होता है नदी के किनारे चट्टानों के बीच में खोद करके जगह बनाया जाता है, लेकिन ये बनाया गया नहीं है, ये प्राकृतिक रूप से निर्मित था। और 2500 साल पुराने जो है यहां पर आपके नाव खड़े हुआ करते थे। और यहां से जो है इस आपके जो बंदरगाह था सिरकट्टी आश्रम के पीछे, इससे हमारे छत्तीसगढ़ के निवासी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया करते थे। ठीक है, यहां पर बंदरगाह था, इस यहां पर रॉक कट बंदरगाह है। रॉक कट बंदरगाह से नाव जो है ये पैरी नदी में जाता था, पैरी नदी से होते हुए महानदी में, और महानदी से होते हुए उड़ीसा, उड़ीसा में जाता था। और उड़ीसा में जो महानदी कहां विसर्जित होती है, बंगाल की खाड़ी में। तो पैरी नदी से होते हुए महानदी, महानदी से बंगाल की खाड़ी, और बंगाल की खाड़ी से जाते थे ये चीन व्यापार करने के लिए। छत्तीसगढ़ जिसका कोसा फेमस था, छत्तीसगढ़ जहां के सुगंधित चावल काफी प्रसिद्ध थे, छत्तीसगढ़ जहां की औषधियां फेमस थी, छत्तीसगढ़ जहां की कांच की चूड़ियां काफी प्रसिद्ध थी, इन सभी वस्तुओं का व्यापार किया जाता था इस बंदरगाह से। ठीक है, हमारे प्रदेश का सबसे पुराना रॉक कट बंदरगाह है आपका इस पैरी नदी के तट पर, जहां पर पैरी महानदी बंगाल की खाड़ी से होते हुए चीन में व्यापार किया जाता था। छत्तीसगढ़ के कोसा, सुगंधित चावल, औषधि और कांच की चूड़ियों का। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसी पांडुका नामक स्थान पर एक जलप्रपात भी है जिसका नाम है चिंगरा, चिंगरा पगार जलप्रपात। एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, टीईटी एग्जाम में, चिंगरा पगार जलप्रपात। ठीक है, इसी पांडुका नामक स्थान पे है, एग्जाम में आया हुआ है, इसे भी याद करना। ठीक, तो पांडुका जहां पर मौजूद है आपके कुटेना ग्राम के अंतर्गत सिरकट्टी आश्रम। सिरकट्टी आश्रम यहां पे जितनी प्रतिमाएं प्राप्त हुई है उस प्रतिमाओं के उस प्रतिमाओं में सिर ही नहीं है, धड़ मौजूद है लेकिन सिर मौजूद नहीं है। इसी सिरकट्टी आश्रम के पीछे मौजूद है आपके पैरी नदी के तट पर देश का सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह। इस ऐसा माना जाता है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इस बंदरगाह से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाता था हमारे छत्तीसगढ़ के लोगों के द्वारा। पैरी नदी से महानदी, महानदी से होते हुए बंगाल की खाड़ी, चीन में जाकर के व्यापार करते थे हमारे छत्तीसगढ़ के निवासी। कोसा का, औषधि का, कांच की चूड़ियों का, सुगंधित चावल का व्यापार किया करते थे। ठीक है, तो ये हो गया आपका पैरी नदी से रिलेटेड फैक्ट। ठीक, तो ये था आपका पूरा का पूरा आपका गरियाबंद जिला। ठीक है, गरियाबंद जिले बताने के लिए केवल इतने ही फैक्ट है। एक और करंट अफेयर का टॉपिक था कि ये जो आपका यहां पे जो ये त्रिवेणी संगम है, ठीक है, ये त्रिवेणी संगम है, तीन नदियों का संगम है। क्योंकि यहाँ पे काफी पुराने मंदिर मौजूद है, लोमस ऋषि का आश्रम है, कुलेश्वर महादेव मंदिर है, राजीव लोचन मंदिर है, जो कि काफी पुराने मंदिर है। इन मंदिरों का संरक्षण किया जाना आवश्यक है। लेकिन प्रतिवर्ष यहाँ पर राजीव माघी पुण्य मेले का आयोजन होता है, जिसमें बहुत से श्रद्धालु यहाँ पर पहुंचते हैं। इस कारण से इस मंदिर परिसर और यहाँ की प्रतिमाओं को सुरक्षित करना काफी आवश्यक है। इसलिए प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है कि जो माघी पुन्नी का आयोजन जो इस त्रिवेणी संगम पर होता है, तो अब इसका आयोजन इस त्रिवेणी संगम पर ना करके पैरी, इस आपके त्रिवेणी संगम से कुछ दूर पैरी नदी के तट पर एक लोकेशन यहां पर बनाया जा रहा है। ठीक है, कौन सा स्थान है, क्या है, उसको हम बाद में देखेंगे, जब फाइनल हो जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा तब बताऊंगा। लेकिन अभी चर्चा में है कि जो त्रिवेणी संगम पर जो ये आपका आ, मेले का आयोजन जो होता है उसे शिफ्ट किए जाने की तैयारी है। ठीक है, उसे जो है बहुत जल्द शिफ्ट कर दिया जाएगा। ठीक, तो ये है आपका गरियाबंद जिला। थोड़ा अच्छे से कीजिएगा। इसमें देखिए, इसमें गलती होने की संभावना ज्यादा है। किसमें कि पहला चीज तो ये कि सोंढूर नदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में नहीं है, उड़ीसा की तरफ से आती है, इंटर करती है धमतरी में, और धमतरी में ही इस पर बना हुआ है आपका सोंढूर जलाशय। फिर आकर के विसर्जित होती है कहां पर, आपके पैरी नदी में। ठीक है, एक और नदी है, उसको थोड़ा सा अलग से हम करेंगे जब छत्तीसगढ़ में नदी प्रवाह तंत्र पढ़ेंगे, तो उसमें क्या है, तेल नदी जिसका उद्गम होता है उड़ीसा में, उड़ीसा में उस नदी का उद्गम होता है, देवभोग से प्रवाहित होते हुए वापस चले जाती है आपके उड़ीसा में। ठीक है, एक साल का प्रश्न बना था कि तेल नदी किस क्षेत्र में प्रवाहित होती है, तो देवभोग वाले क्षेत्र में प्रवाहित होती है। महानदी की एक सहायक नदी है। ठीक है, महानदी की सहायक नदी है तेल नदी, जो कि उड़ीसा की तरफ ही महानदी में जाकर विसर्जित होती है, लेकिन हमारे छत्तीसगढ़ के देवभोग वाले क्षेत्र में काफी छोटे से क्षेत्र में प्रवाहित होती है।
इसको भी नोट डाउन करके लिख लीजिएगा देवभोग के नीचे कि ये जो देवभोग है यहाँ पे तेल नदी प्रवाहित होती है। नदी का नाम है तेल, ठीक है, तेल नदी प्रवाहित होती है। इसका भी उद्गम आपके उड़ीसा में है, महानदी की सहायक नदी है जिसका प्रवाह क्षेत्र हमारे छत्तीसगढ़ के देवभोग में है, ठीक है। फटाफट रिवीजन कर लेते हैं एक बार। सबसे पहले नेशनल हाईवे नंबर 130 सी से इंटर करेंगे। नेशनल हाईवे नंबर 130 सी से इंटर करने पहले मिलेगा राजिम। राजिम जहां पर मौजूद है आपका राजीव लोचन मंदिर। सबसे पहले यहाँ पे त्रिवेणी संगम है, तीन नदियों का संगम, महानदी, पैरी नदी, सोंढूर नदी, इन तीन नदियों के संगम के कारण इसे छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहा जाता है। यहाँ पर राजीव लोचन मंदिर है, सातवीं शताब्दी में, सातवीं शताब्दी में नलवंशीय शासक बिलासतुंग के द्वारा निर्मित यह मंदिर है। यहाँ पे पीड़िया प्रसाद का वितरण किया जाता है। यहाँ ये जो आपका जो राजीव लोचन मंदिर है, इस ये राजीव लोचन मंदिर आपके वैष्णव धर्म से संबंधित है। प्रतिवर्ष यहाँ पर माघ पूर्णिमा के दिन राजीव माघी पुन्नी मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि माघ पूर्णिमा से लेकर के शिवरात्रि के मध्य यह मेला भरता है। यहीं पर मौजूद है शैव धर्म से संबंधित एक मंदिर जिसका नाम है कुलेश्वर महादेव मंदिर। यहीं पर मौजूद है आपका लोमस ऋषि का आश्रम। इन तीनों स्थानों को कनेक्ट करते हुए यहाँ पर बनाया गया प्रदेश का सबसे लंबा लक्ष्मण झूला, ठीक है, सस्पेंशन ब्रिज है जो कि एक झूलता हुआ, ठीक है, एक नदी के ऊपर लटकता हुआ यह एक ब्रिज है। ये हो गया आपका राजिम। राजिम से आगे बढ़ेंगे गरियाबंद जो कि जिला मुख्यालय यहाँ पर है आपके भूतेश्वर नाथ धाम। उसके नीचे आएंगे तो बिंद्रानवागढ़ जहां पे कमार जनजाति निवास करती है, केंद्र सरकार के विशेष रूप से पिछड़ी हुई पांच जनजातियों में से एक। उसके आगे आएंगे तो मैनपुर, मैनपुर जहां पर आपका हीरा मिलता है, यहीं पर मौजूद है आपका कुलाब जलप्रपात। आगे आएंगे तो गोहरापदर जहां पे गार्नेट मिलता है, देवभोग जहां पर मिलता है अलेक्जेंड्राइट, यहीं से तेल नदी प्रवाहित होती है। ऊपर राजिम से कटेगा एक सड़क जहां पे है बेलतुकड़ी जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है। फिंगेश्वर छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ में से एक गढ़ था। यहां पर आपका फणेश्वर महादेव मंदिर है, पंचकोशी यात्रा यात्रा से संबंधित है। जतमई जहां पे जतमई माता का मंदिर है, यहीं पर जो है जतमई जलप्रपात है, यहीं पर एक घटारानी जलप्रपात भी है। आगे जाएंगे तो छुरा, पैरी नदी का उद्गम होता है मैनपुर के पठार भातरीगढ़ की पहाड़ी से उद्गम होता है। ये नदी जाकर के विसर्जित होती है महानदी में। इसके ऊपर बना हुआ है एक जलाशय जिसका नाम है सीकासार जलाशय, जहां पे सात मेगावाट का हाइड्रो पावर प्लांट है। यहीं पर मिलती है महासीर पाई मछली जिसे टाइगर जिसे टाइगर ऑफ रिवर भी कहा जाता है, ठीक। उसके आगे जाएंगे तो यहीं पर मौजूद है आपका कुटे पांडुका के अंतर्गत कुटेना ग्राम, जहां पर सिरकट्टी आश्रम है। यहीं पर आपके हमारे देश का सबसे पुराना प्राकृतिक रॉक कट बंदरगाह भी है। फिर ये नदी जाकर के विसर्जित हो जाती है। इधर तरफ से आती है आपकी सोंढूर नदी, कोरापुट उड़ीसा नौरंगपुर के तरफ से आती है। ये इंटर करती है धमतरी में, जहां पर बना हुआ आपके सोंढूर जलाशय। फिर ये नदी जाकर के विसर्जित हो जाती है पैरी नदी पे, ठीक। यहां पर मौजूद है उदंती अभ्यारण्य, जहां पे वन भैंसे का संरक्षण किया जाता है। उदंती अभ्यारण्य और सीता नदी अभ्यारण्य दोनों को मिलाकर के एक टाइगर रिजर्व बनाया गया है, ठीक है। इतने में आपका गरियाबंद होता है खत्म। इसे अच्छे से तैयार कीजिएगा, ठीक है। चलिए।